कहानी की शुरुआत एक कपल जुजुनसू और हेजी से होती है, जो काउच पर किस कर रहे हैं। जब जुजुनसू रिलेशनशिप में आगे बढ़ने की कोशिश करता है तो हेजी उसे रोक देती है, ये कहते हुए कि वो अभी तैयार नहीं है। हेजी को डर था कि कहीं उसके साथ सोने के बाद जुजुनसू ब्रेकअप ना कर ले। हेजी का इनकार सुन के जुजुनसू बहुत डिसअपॉइंट हो जाता है, क्योंकि वो ये रात अपनी गर्लफ्रेंड के साथ स्पेशल बनाना चाहता था। खैर, वो दोनों रात को बातें करते और कडल करते सो जाते हैं। अगले दिन जुजुनसू कॉलेज के लिए निकल जाता है और हेजी अपनी बेस्ट फ्रेंड्स सेयोन और युनजी से मिलने एक कैफे जाती है, जहां युनजी हेजी को बताती है कि कैसे उसकी फ्रेंड के बॉयफ्रेंड ने उसके साथ सोने के बाद ब्रेकअप कर लिया, जो सुनकर हेजी और टेंशन में आ जाती है और अपने रिलेशनशिप को लेकर ज्यादा इनसिक्योर फील करती है। कॉलेज में हेजी अपने मेल बेस्ट फ्रेंड वूजन से मिलती है, जो हेजी को लेकर थोड़ा पॉजेसिव है। लेक्चर हॉल में उन्हें जुजुनसू और सेयोन भी ज्वाइन करते हैं, जहां बातों बातों में हेजी और जुजुनसू की फिर से लड़ाई हो जाती है। लेक्चर के बाद कैफेटेरिया में हेजी जुजुनसू को 200 डे एनिवर्सरी विश करती है और उसे घर इनवाइट करती है, लेकिन जुजुनसू ये कहकर टाल देता है कि उसकी आज ग्रुप मीटिंग है, इसलिए वो नहीं आ सकता। हेजी को ये मैसेज पढ़कर जुजुनसू पर शक होता है और वो उसके अपार्टमेंट जाती है, जहां उसे एक लड़की के बूट्स और जैकेट गिरी हुई मिलती है। जब वो बेडरूम का दरवाजा खोलने लगती है तो उसे सेयोन उसे पीछे से बुलाकर डिस्ट्रैक्ट करती है। अगले दिन कैफेटेरिया में हेजी और जुजुनसू लंच कर रहे होते हैं, जब जुजुनसू को सेयोन का मैसेज आता है और जुजुनसू वहाँ से जाने की डरता है, क्योंकि उसे और सेयोन को एक प्रोजेक्ट पर काम करना था। हेजी भी जुजुनसू के साथ उसके अपार्टमेंट आती है। वो लैपटॉप पर हेडफोन्स लगाए अपना काम कर रही होती है, जब सेयोन मजाक मजाक में जुजुनसू से किस मांगती है, ये सोचते हुए कि हेजी को कौन सा सुनाई देगा, लेकिन हेजी इस बात को सुन लेती है मगर कोई रिएक्शन नहीं देती। उसे डर था कि कहीं जुजुनसू उसे चीट ना कर दे और उसका डर सही साबित हुआ। जब वो जुजुनसू और सेयोन को किचन में किस करते देखती है, हेजी का दिल टूट जाता है और वो वहाँ से रोते हुए क्लब जाती है, जो तो वो बहुत ज्यादा ड्रिंक करती है और उधर किसी रैंडम लड़के के साथ रात गुजारती है। अगली सुबह कॉलेज में हेजी और जुजुनसू की ब्रेकअप की न्यूज फैल चुकी होती है, जिस वजह से हेजी थोड़ा अनकंफर्टेबल फील करती है। लंच ब्रेक में वूजन हेजी को बाहर खाना खिलाने लेकर जाता है ताकि वो उसका मूड अच्छा कर सके और उसे समझाता है कि सब में उसकी कोई गलती नहीं है, तो वो किस बात की टेंशन ले रही है। उन्हें उधर युनजी भी ज्वाइन करती है। वापस कॉलेज में हेजी की टक्कर उसी लड़के के साथ हो जाती है जिसके साथ उसने रात गुजारी थी और उससे बचते हुए वो वहाँ से भाग जाती है, जो वूजन को बहुत अजीब लगता है। जुजुनसू हेजी से आकर मिलता है और कहता है कि उसे बहुत रिग्रेट है जो उसने किया, लेकिन हेजी उसे दूर रहने का कहती है क्योंकि वो अब कपल नहीं रहे और वहाँ से चली जाती है। लेक्चर में टीचर्स सबका प्रोजेक्ट्स अलॉट करते हैं, जिसमें हेजी, जुजुनसू, वूजन और वही क्लब वाला लड़का काइंग वू के साथ ग्रुप बनाया जाता है। काइंग वू भी उसी कॉलेज में पढ़ता है और वो हेजी से प्रोजेक्ट पर्पसेस के लिए उसका नंबर मांगता है, जो जुजुनसू देने से इनकार करता है, मगर हेजी दे देती है। काइंग वू हेजी के पीछे आता है, लेकिन हेजी उसे कहती है कि लास्ट नाइट एक मिस्टेक थी जिसे भूल जाना ही बेहतर है और वहाँ से चली जाती है। हेजी पे सोशल मीडिया पर मीम्स और ट्वीट्स पढ़ती है, जहाँ ये फेमस हुआ था कि हेजी कल रात क्लब गई थी जहाँ उसने जुजुनसू पर चीट किया और पकड़े जाने पर जुजुनसू ने उससे ब्रेकअप कर लिया, जो पढ़कर हेजी को बहुत गुस्सा आता है क्योंकि ये सब झूठ है और असलियत से बिल्कुल उलट है। काइंग वो हेजी को दोबारा अप्रोच करने की कोशिश करता है, लेकिन हेजी उसे मना करती है कि उनके दरमियान पहले ही सब ऑकवर्ड है, इसलिए वो सिचुएशन को मजीद ऑकवर्ड नहीं बनाना चाहती और वहाँ से चली जाती है। वो कॉरिडोर में युंजी का वेट कर रही होती है, जिसको फ्री होने में थोड़ा टाइम बाकी है, जिस वजह से हेजी डिसअपॉइंट हो जाती है। तभी उसे कॉरिडोर में कोई उसका पीछा करता महसूस होता है तो वो लॉकर रूम में जाकर छुप जाती है, क्योंकि उसे यही डर था कि रूमर के बाद कोई उससे गॉसिप लेने आया है। वहाँ वो जिन आता है और हेजी को समझाते है कि उसे किसी से भी छुपने की जरूरत नहीं है। वो जिन को प्रोफेसर बुलाते हैं, जिस वजह से वो वहाँ से चला जाता है। तभी वो स्टॉकर दोबारा से हेजी के पास आता है और उसे कहता है कि वो उसके साथ बाहर रेस्टोरेंट में डिनर करने चले। हेजी उसको इनकार करती है, लेकिन वो स्टॉकर नहीं समझता और तभी काइंग वो उधर आकर हेजी को स्टॉकर से बचाता है। इसके बाद दोनों किसी पास वाले रेस्टोरेंट में डिनर के लिए जाते हैं, जहाँ हेजी काइंग को फ्लर्ट करता देख के कहती है कि वो किसी रिलेशनशिप में नहीं आना चाहती। इसके बाद हेजी अकेले ही घर जा रही होती है, क्योंकि युंजी को भी और टाइम लग जाना था और तभी जुजुनसू हेजी के पीछे आता है और उसे रिक्वेस्ट करता है कि वो उसकी बात सुने। हेजी उसे कहती है कि उन दोनों में अब कोई रिलेशन नहीं है, तो वो उससे बॉदर करना छोड़ क्यों नहीं देता और अपने अपार्टमेंट चली जाती है। अगले दिन हेजी जुजुनसू और सेयोन को किस करता देखती है और वहाँ से लेक्चर हॉल की तरफ चली जाती है, जहाँ कुछ देर बाद जुजुनसू हेजी के पास आता है और उसे दोबारा एक चांस देने का कहता है, जिस पर हेजी झूठ बोलती है कि अब ऐसा पॉसिबल नहीं है क्योंकि वो किसी और के साथ रिलेशनशिप में है। लंच ब्रेक में हेजी काइंगू से मिलती है तो उसे जुजुनसू के बारे में बताती है कि उसने हेजी की बेस्ट फ्रेंड के साथ उस पर चीट किया और अब वो उसे बहुत तंग कर रहा है। तब वो काइंगू की मदद चाहती थी कि वो उसका फेक बॉयफ्रेंड बने और जुजुनसू के सामने उसके साथ रिलेशनशिप में होने की एक्टिंग करे, जो काइंगू मान जाता है। प्रोजेक्ट के मीटअप पर काइंगू और हेजी जुजुनसू के सामने हाथ पकड़ कर आते हैं, जिसे जुजुनसू को जेलसी फील होती है। वो उन दोनों से उनके रिलेशनशिप के मतलब सवाल करता है क्योंकि उसे ये सब फेक लग रहा था, लेकिन काइंगू बहुत क्लेवरली उसके सारे सवालों के जवाब देता है और आखिर में काइंगू जुजुनसू को अपनी गर्लफ्रेंड से दूर रहने का कहता है। रात को जुजुनसू फिर से हेजी का पीछा करता है और तब युंजी उसे देख लेती है और मार कर भगाती है। अगले दिन काइंगू को जब ये बात पता चलती है तो जानबूझकर जुजुनसू के सामने हेजी को किस करता हुआ वहाँ से चला जाता है, जिस पर जुजुनसू जेलस हुए हेजी को कहता है कि सियोन के साथ बस वन टाइम थिंग थी और इसे बहुत पछतावा है इस बात का। और इस दफा हेजी इसकी बातों को रिकॉर्ड कर लेती है और जब उसे प्ले बैक कर लेती है तो सियोन बाहर खड़ी रिकॉर्डिंग सुनती है, जिस पर वो जुजुनसू को थप्पड़ मारती है और ब्रेकअप कर लेती है। कुछ दिन बाद काइंगू हेजी से मिलता है और पूछता है कि वो उसे क्यों इग्नोर कर रही है, जिस पर हेजी कहती है कि अब जुजुनसू वाला मसला हल हो गया है, इसलिए वो इस फेक रिलेशन को कंटिन्यू रखने की कोई वजह नहीं बनती। लंच ब्रेक में काइंगू फिर से हेजी से मिलता है और इसके साथ फ्लर्ट करता है और लंच के लिए इनवाइट करता है, जिस पर हेजी उसे क्लियरली बताती है कि वो अभी किसी को भी डेट नहीं करना चाहती।
हेजी फिर लेक्चर हॉल जाती है, जहाँ वो जुजुनसु को किसी और लड़की के साथ देखती है। पीछे से युंजी आकर कहती है कि जुजुनसु अब अपनी इमेज क्लियर करने के लिए फ्रेशमैन में अच्छा बनने की कोशिश कर रहा है और उसे एडवाइस देती है कि वो किसी ऐसे लड़के पर ट्रस्ट ना करे जो ज़ाहिरी बहुत स्वीट हो और सोच समझ कर किसी पर ट्रस्ट करे। इसके बाद हेजी काइंगवू की लंच की ऑफ़र एक्सेप्ट करते हुए उससे कैफ़े में मिलने आती है, जहाँ उन्हें युंजी भी ज्वाइन करती है, जो काइंगवू के डिपार्टमेंट से है। युंजी को इंपॉर्टेंट कॉल आती है और उसके जाते ही हेजी और काइंगवू पार्क जाते हैं। अकेले टाइम स्पेंड करने, जहाँ हेजी उसे बताती है कि वो बहुत इनसिक्योर है अपने पिछले रिलेशनशिप की वजह से, जिस पर काइंगवू कहता है कि उसमें जुजुनसु की गलती है और उसकी नहीं, और वो बिल्कुल भी जुजुनसु जैसा नहीं है। बस उसे एक दफ़ा चांस तो दे कर देखे। रात को हेजी वूजन से मिलकर उसे बताती है कि उसको एक लड़के पर क्रश है तो वूजन उसे कहता है कि वो कुछ दिन उस लड़के के साथ गुजारे और फिर अपनी राय बनाए। अगले दिन काइंगवू और हेजी लाइब्रेरी पढ़ने जाते हैं, जहाँ वो एक रोमांटिक मोमेंट शेयर करते हैं। काइंगवू हेजी को घर ड्रॉप करने जाता है, तब वो उसे कहता है कि वो उसका वेट करने के लिए तैयार है। हेजी को ये सुनने के बाद उसकी फीलिंग्स जेन्युइन लगती हैं, क्योंकि जुजुनसु कभी भी वेट करने के लिए तैयार नहीं था। अब जब हेजी को लगता है कि सब ठीक हो गया है, तभी उसको एक दिन काइंगवू सेओन के साथ बैठा दिखता है, जिस पर वो उनके साथ बैठने की वजह पूछते तो उसे पता चलता है कि वो बस असाइनमेंट कर रहे थे और हेजी गुस्से में वहाँ से जाती है और काइंग उसके पीछे जाकर उससे माफ़ी माँगता है। हेजी कहती है कि गलती उसकी है, क्योंकि सेओन ही वही लड़की थी जिसके साथ जुजुनसु ने उसे चीट किया था तो वो थोड़ा इनसिक्योर हो गई, लेकिन उसे काइंगवू समझाता है कि उसका सेओन से कोई ताल्लुक नहीं और वो जल्द ही प्रोजेक्ट खत्म करने की कोशिश करेगा और अगर वो चाहती है तो उनके साथ बैठ जाया करे, जिसपे हेजी कहती है कि उसे उस पर ट्रस्ट है। अगले दिन हेजी को अपने लॉकर में काइंगवू का मैसेज मिलता है, जो प्रोजेक्ट पर काम करने के लिए कैफ़े गया था, जो पढ़कर हेजी फिर से इनसिक्योर होने लग जाती है और कैफ़े जाती है, जहाँ से सेओन के बजाय युंजी काइंगवू के साथ मिलती है, जिसने काइंगवू का हाथ पकड़ा हुआ था। काइंगवू और युंजी एक प्रोजेक्ट पर इकट्ठे काम कर रहे हैं और काइंगवू सब गलत कर रहा था, जिस पर उसे गुस्सा चढ़ा और तभी उसे हौसला देने के लिए युंजी ने उसका हाथ पकड़ा था, मगर पहले भी अपनी बेस्ट फ्रेंड से धोखा खाने की वजह से अब हेजी को युंजी से भी ट्रस्ट इश्यूज़ शुरू हो जाते हैं और वो तब ज़्यादा बढ़ते हैं जब रात को काइंगवू युंजी को उठाकर हेजी के अपार्टमेंट लाता है, क्योंकि युंजी नशे में बेहोश हो चुकी थी। अगले दिन हेजी वूजिन के साथ पार्क में जाती है, जहाँ वो अपने बचपन के दिनों की यादें ताज़ा करते हैं। वापस घर आने पर युंजी हेजी का चेंज बिहेवियर देखकर उसे पूछती भी है, लेकिन हेजी कहती है कि वो बिल्कुल ठीक है और एक्सक्यूज करके रूम में जाती है। कॉलेज में भी काइंगवू हेजी से इस एटीट्यूड की वजह पूछता है, लेकिन हेजी उसे कोई रिप्लाई नहीं देती। काइंगवू लंच ब्रेक में दोबारा हेजी के पास आता है और उसे वजह माँगता है। जब वूजिन आकर काइंगवू को हेजी को परेशान करने से मना करता है और हेजी का हाथ पकड़कर उसे वहाँ से ले जाता है। रात में घर जाते वक्त हेजी को लगता है कि कोई उसे फॉलो कर रहा है और पीछे मुड़ने पर वूजिन आकर उसे उसके अपार्टमेंट तक लेकर जाता है। वूजिन हेजी को गिफ्ट देकर अपनी फीलिंग्स उससे कन्फेस करता है और कहता है कि वो उसके जवाब का इंतज़ार करेगा और चाहे जो भी जवाब हो वो उसके डिसीज़न को रिस्पेक्ट करेगा। हेजी अपनी रूटीन कुछ दिन कंटिन्यू रखती है, लेकिन काइंगवू को कॉलेज में बार बार देख कर वो उदास हुए रेस्टोरेंट में ड्रिंक करने जाती है। वहाँ वो अकेले बैठे अपने काइंगवू के साथ बिताए हुए दिन याद करती है। जब वो वहाँ से जाने लगती है तो उसकी टक्कर एक ड्रंक आदमी के साथ हो जाती है, जो हेजी पर चीखने लग जाता है। वूजिन सही टाइम पर आकर हेजी को डिफेंड करता है। उसके बाद हेजी को समझाता है कि उसे अपनी केयर करनी चाहिए और वूजिन की इतनी केयर और तवज्जो देकर हेजी को बहुत अच्छा लगता है। अगले दिन युंजी फिर से हेजी से कन्फ्रंट करती है और उस एटीट्यूड की वजह पूछती है, लेकिन हेजी कुछ नहीं कहती। वो वूजिन को पार्क मिलने बुलाती है और बताती है कि वो युंजी से बेवजह नाराज हो रही थी, जबकि वो जानती है कि वो गलत कर रहा है, लेकिन वो अपने इस रवैये और गुस्से पर काबू नहीं रख पा रही और उसे डर है कि एक दिन युंजी भी उसे छोड़ ना जाए और अगर ऐसा ही चलता रहा तो सब उसे छोड़ जाएंगे, जिस पर वूजिन कहता है कि वो उसे कभी नहीं छोड़ कर जाएगा। यहाँ हम फ्लैशबैक में देखते हैं कि वूजिन ही वही स्टॉकर है जो हेजी का घर तक पीछा करता है। प्रेजेंट में हेजी युंजी के साथ अपना रिलेशन मेंड करती है और दोनों कॉलेज के बाद शॉपिंग पर जाने का डिसाइड करते हैं। वूजिन का दिया हुआ गिफ्ट देकर युंजी हेजी से पूछती है कि क्या वो वूजिन को डेट कर रही है, जिस पे हेजी इनकार कर देती है। तो युंजी से वूजिन के रिलेटेड अपनी फीलिंग्स के बारे में बताती है, जिस पे हेजी शॉक्ड हो जाती है। क्लास में हेजी और वूजिन साथ बैठे हुए थे जब हेजी युंजी का मैसेज आता है कि वो उसकी वूजिन के बारे में फीलिंग्स वाली बात भूल जाए और उसे माफ कर दे, और वही मैसेज वूजिन के फोन पर भी आता है, यानी वूजिन ने हेजी का फोन हैक किया हुआ है। वो लेक्चर खत्म होने के बाद हेजी को कहता है कि उसे मालूम है हेजी उसे एज अ फ्रेंड ट्रीट करती है और वो उसी से खुश है, इसलिए हेजी अब ज्यादा इस बारे में ना सोचे। हेजी इसके बाद बहुत रिलीफ फील करती है। उसे कांगवू की तरफ से मैसेज आता है जहां उसने हेजी को पार्क में मिलने बुलाया था और तभी वूजिन भी हेजी को मैसेजेस करता है कि वो बाहर ना जाए, लेकिन वूजिन के मैसेजेस ऑटोमेटिकली डिलीट होते हैं और हेजी तक नहीं पहुंचते। यहाँ ये स्टोरी पास्ट पर शिफ्ट करती है जहाँ वूजिन को हेजी के लॉकर से एनोनिमस की तरफ से कैंडीज का बॉक्स मिला था जो वूजिन ने क्लास की तरफ जाते हुए फेंक दिया था। फिर उसे कोई ब्लैक हुडी और कैप में लड़का हेजी के पीछे जाते दिखता है और वूजिन उस स्टॉकर का पीछा कर रहा था। जैसे ही वो स्टॉकर हेजी के पास पहुंचने वाला था तो वूजिन भाग कर हेजी के पास आ गया और उसे घर तक छोड़कर आया। वहीं दूसरी तरफ काइंगवू भी ब्लैक हुडी और कैप में एक लड़के को हेजी का पीछा करता देखता है और उसके पीछे जाता है। वहाँ पर दो लोग सेम आउटफिट में होते हैं, लेकिन काइंगवू एक ही को पकड़ता है जो कोई और नहीं वूजिन है, जो हेजी को स्टॉकर से प्रोटेक्ट करने के लिए स्टॉकर का पीछा कर रहा था। दर हकीकत वूजिन ने कभी हेजी का फोन हैक किया ही नहीं था। इनफैक्ट एक दिन हेजी के फोन की बैटरी डेड हो गई थी और उसने वूजिन के फोन पर अपना अकाउंट लॉग इन करके यूनजी को मैसेजेस किए थे और बाद में अकाउंट लॉग आउट करना भूल गई थी। वूजिन उसका अकाउंट लॉग आउट करने ही वाला था कि जब उसने स्टॉकर का मैसेज देखा और हेजी की प्रोटेक्शन के लिए उसने अकाउंट लॉग आउट नहीं किया और तभी उसे हेजी के मैसेजेस भी अपने फोन पर रिसीव होते थे। एक दिन सेओन काइंगवू को प्रोजेक्ट मीटिंग पर बताती है कि उनके डिपार्टमेंट का लड़का हेजी के लॉकर में डिफरेंट फूड रखता है और उसकी आइडेंटिटी पूछने पर सेओन काइंगवू को उसका सोशल मीडिया अकाउंट दिखाती है। तभी काइंगवू हेजी को मैसेजेस करता है, लेकिन इसके मैसेजेस हेजी तक पहुंचने से पहले ही डिलीट होते जा रहे थे। प्रेजेंट में काइंगवू को हेजी का कैफे मिलने का मैसेज आता है जो कि स्टॉकर ने भेजा था और हेजी काइंगवू की तरफ से स्टॉकर का मैसेज देखकर पार्क जाती है जहां उसके फोन की बैटरी डेड हो जाती है। तभी वही स्टॉकर आता है, दोबारा से जिद करता है कि हेजी उसे डेट करे, लेकिन हेजी इनकार करती है, जिस पर वो स्टॉकर कन्फेस करता है कि वो कब से उसे स्टॉक कर रहा है और वो आज इनकार नहीं सुनेगा। हेजी उसे डराने की कोशिश करती है कि वो उसकी रिकॉर्डिंग करके सबको भेज देगी, जिस पर स्टॉकर कहता है कि उसका फोन डेड है और उसे बदतमीजी करने ही लगता है कि जब उधर काइंगवू आकर उस स्टॉकर को मारता है और हेजी को बचाता है। नेक्स्ट डे हेजी काइंगवू का शुक्रिया अदा करती है। काइंगवू बताता है कि उसे पार्क जाने का वूजिन ने कहा था, फिर वो वूजिन से मिलकर उसे थैंक यू करती है। वूजिन हेजी को बताता है कि वो नेक्स्ट सेमेस्टर में मिलिट्री ज्वाइन करेगा क्योंकि वो दूर रह के हेजी को भूल जाना चाहता है, जिस पर हेजी रो पड़ती है और उसके गले लग जाती है। कहानी के एंड सीन्स में काइंगवू और हेजी डेट करने लग जाते हैं और ऑफिशियल कपल बन जाते हैं और एक हैप्पी एंडिंग पर यह कहानी खत्म हो जाती है। Thank you for watching.